हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज जो देखने वाले हैं वो हमारा हिस्ट्री का BA 2nd Semester वालों के लिए लेक्चर हो जाता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर रहने वाला है। और फ्रेंड्स बात करते हैं आज का जो क्वेश्चन हो जाएगा 27 क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं, हाँ तो देखिएगा क्वेश्चन जो हमारा हो जाता है, क्वेश्चन हो जाता है 27, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। आज से हम, आज से हमारी कौन सी स्टार्ट होने वाली है, यूनिट नंबर भाई हमारी 6 से स्टार्ट होने वाली है। आपके हमने कहाँ से स्टार्ट किया था, गुलाम खिलजी तुगलक सैयद लोधी सारे के सारे देख लिए थे, गुलाम वंशी। उसके बाद हमारा, आ, हमारा जो मुगल साम्राज्य होता है उसको भी हमने सारा के सारा डिस्कस कर लिया। और आज जो हम बढ़ चुके हैं मुगल साम्राज्य का पतन भी हमने देख लिया। और अब हम आ चुके हैं शिवाजी की ओर। किसकी ओर? शिवाजी की ओर यहाँ पर हम आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स आज का यूनिट जो हो जाएगा, यूनिट हो जाएगा हमारा 6 यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। और आज का क्वेश्चन 27 जो देखा है, शिवाजी का परिचय देते हुए असफलताओं का वर्णन कीजिए अथवा शिवाजी के जीवन और उनकी उपलब्धियों पर प्रकाश डालिए, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दो तरीका से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो देखते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, उत्तर डालते हैं, आपको बता ही रखा है मैंने। उत्तर डालेंगे, इसके बाद बॉक्स बनाते हैं, जितना भी इसके बारे में जानकारी है शिवाजी के बारे में उस बॉक्स में थोड़ी सी लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। तो बात करते हैं, उसके बाद थ्योरी लिखना स्टार्ट करते हैं, जिसमें देखेंगे शिवाजी का परिचय। क्या देखेंगे? शिवाजी का परिचय देखने वाले हैं। तो बात करते हैं, शिवाजी का जन्म 20 अप्रैल 1627 ईस्वी में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शिवनेर के दुर्ग कहाँ हुआ था? पुणे की बात करते हैं, पुणे ध्यान रखना कहाँ हुआ था, पुणे जो कहाँ पड़ता है, महाराष्ट्र में। कहाँ पड़ता है भाई? महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। शिवनौर के किले कहाँ हुआ था? शिवनौर के दुर्ग में हुआ था, जो पुणे के पुणे में पड़ता है, एक प्रकार से महाराष्ट्र में जाके पड़ जाता है। उनके पिता, इनके पिता का नाम क्या था? शाहाजी भोसले। कौन थे? शाहाजी भोसले। बहुत ही इंपॉर्टेंट है भी, देखो ये तो आपको याद करना पड़ेगा कि इनके जन्म कहाँ हुआ था, सा से शिवाजी और सा से शिवनेर, बिल्कुल याद रहेगा ना। कहां पर हुआ था? ये एक दुर्ग था जो कहाँ का था? पुणे का था। और पुणे कहाँ पड़ता है अभी? महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। अब इनके पिता का नाम कौन हो जाता है? पिता का नाम हो जाता है शाहाजी भोसले। ने अहमदनगर राज्य में नौकरी करते हुए शक्ति और सम्मान प्राप्त किया था। कहां पर? अहमदनगर, ध्यान रखना, अहमदनगर राज्य में नौकरी करते थे, वहां पर उन्होंने शक्ति प्राप्त की और सम्मान भी उन्हें देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं, बाद में वे बीजापुर के सुल्तान की सेना में आ गए थे, ठीक है, जो बीजापुर के सुल्तान थे वहां पर आ गए थे। शाहाजी ने दो विवाह किए थे, उनकी पत्नी एक थी जीजाबाई। कौन थी? जीजाबाई, ध्यान रखना, उनकी दो पत्नी हुआ करती थी, एक पत्नी का नाम था जीजाबाई थी, ये जीजाबाई ही शिवाजी की माता थी। तो ध्यान रखना, शिवाजी की माता का नाम क्या हो जाता है? शिवाजी का माता का नाम हो जाता है जीजाबाई। कौन? जीजाबाई।
शिवाजी की शिक्षा दीक्षा माता जीजाबाई के संरक्षण में हुई। वे धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी, इसीलिए उनकी इस प्रवृत्ति का शिवाजी पर गहरा प्रभाव पड़ा था। क्या पड़ा था भाई? शिवाजी पर उनकी माता के एक प्रकार से कह सकते हैं गहरा प्रभाव पड़ा था। इसके अतिरिक्त शिवाजी के गुरु दादा कोंडदेव, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार कंपटीटिव एग्जाम में पूछा था और आपके एग्जाम में भी यहां से देखने को मिल जाता है कि शिवाजी के दादा का नाम क्या था या गुरु का नाम कौन था। तो कौन थे उनके दादा थे कौन? कोंडदेव। ध्यान रखना, शिवाजी के दादा या फिर गुरु का नाम क्या हो जाता है? कोंडदेव हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। शिवाजी को युद्ध विधा के में पारंगत किया था तथा साथ ही उन्हें राजनीति की शिक्षा भी किसने दी थी? गुरु कोंडदेव उनके दादा ने दी थी। युवा होने पर शिवाजी को महाराष्ट्र का वास्तविक स्थिति का ज्ञान प्राप्त हुआ और उसने मराठों के स्वतंत्र राज्य की स्थापना की इच्छा जागृत उठी कि मराठों को क्या किया जाए, अब स्वतंत्र किया जाए मुगलों से, ठीक है, कह सकते हैं। तो बात करते हैं आगे की ओर। यह है एल्फिंस्टन। कौन है? एल्फिंस्टन ने कहा है, लिखा है कि एक शक्तिशाली मराठा संपन्न का पुत्र होकर शिवाजी ने अपना जीवन लुटेरों के ए, लुटेरों के एक चालक तथा साहसी नेता के रूप में प्रारंभ किया था। इनके पास धन की कमी थी। क्या थी? धन की कमी थी, तो बाहर के राज्यों को लूटकर ये धन एकत्रित करते थे, मतलब आर्थिक सहायता लेते थे, जो कि एक महान सेना नायक तथा कुशल राजनीतिज्ञ के रूप में परिपक्व अवस्था को प्राप्त हुआ। ठीक है, आगे देखेंगे। इसी कार्य बने थे, बहुत बड़े महान नेता बने थे, यही यहां पर दे रखा है। बात करते हैं शिवाजी की विजय एवं सफलताएं और उनकी उपलब्धियों के बारे में यहां पर देखने वाले हैं। हेडिंग बहुत महत्वपूर्ण है, क्या डालेंगे? शिवाजी की विजय, सफलताएं तथा उपलब्धियां, या अथवा उपलब्धियां भी कह सकते हैं, या या उपलब्धियां भी यहां पर लिख सकते हैं। तो शिवाजी ने पूना की जागीर का शासक बनते ही, कहां के? पूना की, ध्यान रखना, पूना या पुणे भी कभी लिख के देगा, क्या पूना भी देगा और कभी कभी आपको पुणे भी लिख के देगा, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। पूना कहां पर है? महाराष्ट्र। कहां पड़ता है ये? महाराष्ट्र में पड़ता है। शिवाजी ने पुणे की जागीर का शासक बनते ही मराठों को संगठित किया। प्रारंभ में शिवाजी के पास साधनों का अभाव था। जो प्रारंभ था उस समय क्या थी, इसके पास आर्थिक कमी थी, कह सकते हैं साधनों का अभाव था। इसीलिए उन्होंने अपने अभियानों में कूटनीति से काम लिया। जो अभियान वगैरह हो जाते हैं उनमें क्या लिया? कूटनीति से काम लिया। सर्वप्रथम शिवाजी ने तोरण दुर्ग को जीतकर उसका जीर्णोद्धार करवाया। उसके पश्चात शिवाजी ने पुरंदर चालन और कोंकण के किलों पर अधिकार कर लिया। कुछ अन्य विजय भी आपको देखने को यहां पर मिल जाती हैं, ठीक है, प्राप्त की थी।
शिवाजी ने विषम परिस्थितियों का संपूर्ण सामना किया और एक के बाद एक अनेक सफलताएं अर्जित की। अंततः ये समस्त परिजातियों, समस्त समस्त परिस्थितियों, सॉरी, समस्त परिस्थितियों उनके उत्कर्ष के लिए साधारण स्वरूप ही सिद्ध हुई। ठीक है, क्या हुई? आधार स्वरूप ही सिद्ध हुई। आगे बढ़ते हैं, शिवाजी के उत्कर्ष में सहायक इन परिस्थितियों अथवा उनकी उपलब्धियों का संक्षिप्त विवरण निम्नलिखित है। अब कौन सी कौन सी उपलब्धियां हो जाती हैं? पहली हो जाती है कौन सी, जो कहते हैं जाबली विजय। जो जाबली हुई थी, जाबली पर विजय करते हैं सोलह सौ छप्पन ईस्वी में। कब? सोलह सौ छप्पन ईस्वी में। जाबली दुर्ग के शासक चंद्रराव मोरे, कौन थे? चंद्रराव मोरे नामक मराठा सरदार था। चंद्रराव मोरे शिवाजी के विरुद्ध बीजापुर राज्य से मिला लिया था। कहां पर? देखो यहां पर शिवाजी के विरुद्ध कहां पर? बीजापुर। जो बीजापुर में पहले कौन करते थे? इनके पिता एक प्रकार से वहां पर आ, नौकरी करते थे, तो वहां पर मिला रखा था किसने? चंद्रराव ने मिला हुआ था, जिसकी हत्या कराकर शिवाजी ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में जाबली पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। जाबली को जीतने से शिवाजी को अनेक लाभ हुए। जाबली को जीत लिया, वहां का धन वगैरह आर्थिक संपत्ति थी, उससे क्या हुआ, अपने साम्राज्य को बढ़ाने में एक प्रकार से लाभ देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हो जाता है कोंकण पर विजय। कहां पर? कोंकण पर विजय सत्रह सौ सोलह सौ सत्तावन, सॉरी सोलह सौ सत्तावन, सोलह सत्तावन ईस्वी में शिवाजी ने संपूर्ण कोंकण क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। इसी वर्ष शिवाजी ने बीजापुर के शासकों की सहायता करते हुए मुगलों के विरुद्ध उग्र संघर्ष किया। कहां पर? बीजापुर के, जो बीजापुर पे थे वहां पर मुगले, मैंने बता रखा था, ठीक है, मुगलों के शासकों की सहायता करते हुए मुगलों पर, सॉरी बीजापुर के शासकों की, बीजापुर से भगा दिया उसे, ठीक है, तो बीजापुर के शासकों की सहायता से मुगलों के विरुद्ध उग्र संघर्ष किया। शिवाजी ने चुनार एवं अन्य दुर्गों को, को भी लूटा। बाद में जब बीजापुर के शासक ने मुगलों से संधि कर ली तो शिवाजी फिर बीजापुर के विरुद्ध हो गया। हुआ, बीजापुर के शासक थे, उसने किससे, किसने संधि कर ली? संधि कर ली थी मुगलों से, तो इसलिए बीजापुर के विरुद्ध कौन हो गए? शिवाजी यहां पर हो जाते हैं। बात करते हैं तीसरा हो जाता है शिवाजी और बिजनौर, क्योंकि बिजनौर उनके हाथ में था, मगर अब क्या हो गया, उनने संधि कर ली थी बीजापुर वालों ने, किससे? अंग्रेजों से, मतलब सॉरी अंग्रेजों नहीं मुगलों से, ठीक है। तो इस प्रकार से अब जो बीजापुर है, बीजापुर से युद्ध करते हैं कौन? शिवाजी। अब यहां देखने को मिलेगा शिवाजी और बीजापुर। अफजल खां का वध, क्या देखने को मिलेगा? अफजल खां का वध देखने को मिलता है सोलह सौ उनसठ में। बात करते हैं शिवाजी के बढ़ते हुए उत्पको उत्पातों सॉरी बढ़ते हुए उत्पातों को रोकने के लिए बीजापुर के सुल्तान की माँ बड़ी बेगम साहिब कौन थी? जो बड़ी बेगम साहिब थी बीजापुर के सुल्तान की माँ, उन्होंने अफजल खां नामक एक वीर बा शक्तिशाली सेनापति को भेजा। ये बहुत ही लंबा तगड़ा था। कैसा था? बहुत ही लंबा तगड़ा था। कौन? अफजल खां। इसके लिए भेजा था सो बीजापुर की सुल्तान की माँ, ठीक है, बड़ी बेगम ने। यहाँ पर बात करते हैं, शक्तिशाली सेनापति को भेजा। उसने दरबार में बड़े उत्साह के साथ प्रतिज्ञा की कि मैं शिवाजी को बिना लड़े ही पिंजरे में बंद करके लाऊँगा। शिवाजी ने अफजल खां के दूत कृष्णा जी भास्कर से, जो अफजल खां द्वारा संधि के लिए भेजा गया था, अफजल खां का वास्तविक उद्देश्य जान लिया कि वह मुझे मारने आ रहा है। अफजल खां जो है वो मुझे मारने आ रहा है। अफजल खां और शिवाजी की एकांत में मिलने की बात निश्चित हुई। प्रतापगढ़ के निकट एकांत में मिलने पर लंबे कद के अफजल खां ने शिवाजी का गला घोटना चाहा, लेकिन शिवाजी पीछे पीछे छिपे हुए, सॉरी, शिवाजी के छिपे हुए जो बगनखे होते हैं ना, बगनखे मतलब बगल में क्या डालते हैं, जो सरदार वगैरह होते हैं बगल में डाल देते हैं बगनछे, वही चाकू जो होता है, ठीक है, बगन आ, क्या देखा है, बगनखे की सहायता से अफजल खां का पेट फाड़ दिया और उसे मार दिया गया वहाँ पर, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर अफजल खां का वध हो जाता है, ठीक है। अफजल खां की अनुपस्थिति में उसकी सेना मराठों के आगे टिक ना सकी और युद्ध में शिवाजी की जीत हुई। इस युद्ध में शिवाजी को काफी धन मिला। शिवाजी ने कोल्हापुर और पन्हाला के प्रदेश भी जीत लिए। कालांतर में बीजापुर के शासक ने पन्हाला को शिवाजी से छीन लिया। उसके बाद में किसने, जो बीजापुर का शासक हुआ करता था, उसने शिवाजी से क्या छीन लेता है, जो कोल्हापुर होता है वो बाद में छीन लेता है। सोलह सौ बासठ से सोलह सौ तिरसठ में शिवाजी भोसले के हस्तक्षेप थे। शिवाजी तथा बीजापुर राज्य में परस्पर संघर्ष न करने और मुगलों के विरुद्ध सामूहिक रूप से संघर्ष करने का समझौता हो जाता है कि भाई अब हम आपस में युद्ध नहीं करेंगे, अब हम किस पे करेंगे, मुगलों पर युद्ध करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर समझौता देखने को मिल जाता है बीजापुर और शिवाजी के बीच, ठीक है। बात नहीं, रुकिएगा थोड़ा सा। अब क्या देखेंगे, हम नेक्स्ट देखने वाले हैं यहाँ पर, जो यहाँ पर देखने को मिल जाता है चौथा पॉइंट, जो देखने को मिलेगा शिवाजी का आहिस्ता खां पर आक्रमण। कहां पर? आहिस्ता खां पर आक्रमण। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आहिस्ता खां, एग्जाम में देखने को मिलता है कि शिवाजी ने किसको मारा था, तो ध्यान रखना आहिस्ता खां को। किसको? आहिस्ता खां को।
जो हम आगे यहाँ पर देखने वाले हैं। तो बात करते हैं सोलह में शिवाजी की बढ़ती हुई शक्ति को से औरंगज़ेब भयभीत होने लगा। उस समय कौन था? औरंगज़ेब था, आपको पता ही है है ना? मुगल साल का जो अंतिम शासक से पहले एक आता है औरंगज़ेब। ये कहते हैं शक्ति से औरंगज़ेब भयभीत होने लगा, अतः सोलह में उसके मामा कौन होते हैं? अपने मामा कौन? शाइस्ता खां। ध्यान रखना, औरंगज़ेब का मामा होता है कौन? शाइस्ता खां। शाइस्ता खां को दक्षिण का सूबेदार बनाकर शिवाजी की शक्ति का अंत करने के लिए भेजता है कौन? औरंगज़ेब। वह शिवाजी के अनेक प्रदेश जीतकर पूना के दुर्ग पर अधिकार करने में सफल हो जाता है। पुणे तक पहुँच गया। एक दिन वह विश्राम करने के लिए मार्ग में रुक गया तो रात्रि में बारात वालों के बेस में शिवाजी ने सेना के साथ अचानक शाइस्ता खां पर आक्रमण कर दिया। इस संघर्ष में शाइस्ता खां का अंगूठा कट गया और उसके पुत्र भी मारा गया। उसका पुत्र था शाइस्ता खां का, वो भी मारा गया और शाइस्ता खां का क्या कट जाता है, यहाँ पर अंगूठा कट जाता है, ठीक है। शाइस्ता खां को पूना छोड़कर भागना पड़ा और उसकी स्त्रियाँ गाजर मूली की तरह काट दी गईं। जो बेटी बेटी स्त्री वगैरह हो जाती हैं घर में, वो क्या होती हैं, वो गाजर मूली की तरह काट दी जाती हैं। इस विजय में शिवाजी का उत्साह और साहस काफी बढ़ जाता है कि हमने मुगलों को हरा दिया, भगा दिया, ठीक है। इस प्रकार से इनका उत्साह क्या हो जाता है, काफी बढ़ जाता है। पांचवा पॉइंट देखने को मिलता है सूरत की लूट, ठीक है, सूरत की प्रथम लूट। अब बात करते हैं सोलह सन सोलह में शिवाजी ने सूरत बंदरगाह पर आक्रमण किया। इस आक्रमण का उद्देश्य सूरत की लूटपाट करना था। सूरत की लूट से शिवाजी को लगभग एक करोड़ रुपए की धनराशि प्राप्त हुई, जिससे शिवाजी की आर्थिक स्थिति काफी सुदृढ़ हो गई। वहाँ पर एक करोड़ की धनराशि मिलती है, उस समय एक करोड़ रुपए बहुत थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छठा पॉइंट होता है शिवाजी और मिर्ज़ा राजा जयसिंह। शिवाजी और मिर्ज़ा राजा जयसिंह के बीच होता है पुरंदर की संधि। कब होती है? पुरंदर की संधि, ठीक है। तो बात करते हैं सोलह ईस्वी में औरंगज़ेब ने पुनः अपने प्रसिद्ध सेनापति जो मिर्ज़ा राज थे जयसिंह, मिर्ज़ा राजा जयसिंह थे, इनके लिए कब भेजा था? सोलह में। ध्यान रखना पुरंदर की संधि है ना, पुरंदर की संधि कब हुई थी? ये हुई थी सोलह में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि पुरंदर की संधि कब हुई थी, तो ध्यान रखना। पुरंदर की संधि सोलह ईस्वी में कहां पर? पुरंदर की संधि सोलह सौ सॉरी सोलह ईस्वी में औरंगज़ेब ने पुनः अपने प्रसिद्ध सेनापति मिर्ज़ा राजा जयसिंह को एक विशाल सेना के साथ शिवाजी पर आक्रमण करने के लिए भेजा। दूसरी ओर से उसने बीजापुर, गोवा से पुर्तगालियों और अंजीरा के सिद्धियों को भी शिवाजी पर आक्रमण करने के लिए प्रेरित किया। राजा जयसिंह ने शिवाजी के दुर्गों पर कब्जा करना शुरू कर दिया। इस विषय परिस्थिति में शिवाजी की शिवाजी को मिर्ज़ा राजा जयसिंह की इच्छानुकूल पुरंदर की संधि स्वीकार करनी पड़ी। यहाँ पर पुरंदर की संधि हो जाती है किसके अनुसार? मिर्जा, जो राजा जयसिंह होता है उसके अधीन, ठीक है, बाध्य होना पड़ता है। यह संधि मिर्जा राजा जयसिंह की कूटनीति विजय थी। कैसी थी? एक कूटनीति विजय यहाँ पर हो जाती है, क्योंकि चारों तरफ से इसे घेर लिया गया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखने को मिलती है, नेक्स्ट देखने को मिलता है शिवाजी मुगल दरबार में। कहां पर? शिवाजी मुगल दरबार में, जो देखने को मिलेगा सोलह में। राजा जयसिंह के विशेष अनुरोध पर शिवाजी अपने पुत्र संभाजी के साथ, शिवाजी के कितने पुत्र होते हैं? दो पुत्र होते हैं, एक होता है संभाजी और एक होता है राजा राम। कौन? एक होता है संभाजी और एक होता है राजा राम, दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। तो बात करते हैं अपने पुत्र संभाजी के साथ औरंगजेब के दरबार में उससे भेंट के लिए उपस्थित हुए, लेकिन औरंगजेब ने उन्हें अपमानित कर बंदी बना लिया। कुछ दिनों बाद शिवाजी अपने बुद्धिमती से मिठाई और फलों की टोकरियों में छिपकर बंदी गृह से भागने में सफल हो गए और सुरक्षित महाराष्ट्र पहुंच गए, ठीक है। यहां पर औरंगजेब की देखो क्या देखने को मिलती है ना, आगे देखो नेक्स्ट होता है तुम्हारा मुगलों से संधि देखने को मिलती है, जो देखने को मिलती है सोलह सौ अड़सठ में, ठीक है। औरंगजेब धोखे से बुलाता है, उन्हें बंदी बना लेता है, फिर भी ये बच के निकल जाते हैं। फिर देखते हैं मुगलों की संधि सोलह सौ अड़सठ। जब औरंगजेब को शिवाजी के भागने की सूचना प्राप्त हुई तो वह बहुत क्रोधित हुआ, लेकिन महाराष्ट्र में मराठों की शक्ति बहुत अधिक थी, इसीलिए उसने शिवाजी से संधि कर लेने भी अधिक उपयुक्त समझा। शिवाजी भी कुछ कारणों से संधि करना चाहते, अतः दोनों में संधि हो गई। इस संधि से शिवाजी को स्वतंत्र शासक, स्वतंत्र शासक के रूप में मान्यता प्राप्त मिली। यहां पर पुरंदर की संधि होती है अच्छी प्रकार से, जो होती है कब? सोलह सौ बहत्तर में। कब होती है? सोलह सौ बहत्तर में होती है। तो एग्जाम में यही पूछेगा कि पुरंदर की संधि मैन कब हुई थी, तो ध्यान रखना सोलह सौ बहत्तर में हुई थी। कब हुई थी? सोलह सौ बहत्तर में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखने को मिलेगा सूरत की दूसरी लूट सोलह सौ सत्तर। कब? सूरत की दूसरी लूट हो जाती है यहां पर सोलह सौ सत्तर में। शिवाजी ने सूरत की दूसरी बार सोलह सौ सत्तर ईस्वी में पुनः लूटा। इस लूट में उनके हाथ कितने लगे? एक सौ बानवे लाख रुपए लगे थे। एक सौ बानवे लाख रुपए लगे। इस लूट के प्रभाव से विजय में, विषय में जदुनाथ सरकार ने लिखा है क्या, सूरत की इस लूट के कारण व्यापार की भारी क्षति पहुंची और सूरत के व्यापारियों को देश के आंतरिक भागों में माल मिलने बंद हो गए, क्योंकि उनका पैसा नहीं रहा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखने को मिलता है शिवाजी की अन्य विजय। तो मुगलों प्रदेशों पर आक्रमण करके शिवाजी ने खान देश, बरार, तेलंगाना आदि प्रदेशों को खूब लूटा और इस लूट से अपना राजकोष भर लिया। शिवाजी ने अब जो सलहेर होता है, मुल्हेर है, पन्हाल है और कौन सा हो जाता है, सतारा पर भी अधिकार कर लिया था, ठीक है। तो एक दो याद रख सकते हो, ठीक है, सलहेर कर लेना, मुल्हेर कर लेना, बाकी आप छोड़ भी सकते हो, ठीक है, आदि पर अधिकार कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखने को मिलता है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट जो देखने को मिलता है वो मिलता है शिवाजी का राज्याभिषेक तथा गोलकुंडा, बीजापुर एवं कर्नाटक की लूट। तो यहां पर बात करते हैं 1674 ईस्वी में रायगढ़ में, ध्यान रखना कहां होता है, रायगढ़ के दुर्ग में बड़ी धूमधाम से शिवाजी का राज्याभिषेक होता है। तो ध्यान रखना शिवाजी का राज्याभिषेक कहां हुआ था, वह हुआ था रायगढ़ में। कहां पर? रायगढ़ में हुआ था। तो शिवाजी का राज्याभिषेक रायगढ़ के दुर्ग में बड़ी धूमधाम से शिवाजी की राज्याभिषेक संपन्न हुआ। इस अवसर पर राजकोष का पर्याप्त धन व्यय हो गया। इसकी पूर्ति इन्होंने गोलकुंडा, बीजापुर और कर्नाटक को लूटकर की। उसके बाद में जो राज्याभिषेक होता है तो उसमें बहुत सारे धन बांटते हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हैं उसके बाद में उसकी पूर्ति कहाँ से करते हैं, गोलकुंडा से, बीजापुर से और कर्नाटक में लूट फिर करते हैं और अपनी धन की पूर्ति करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहीं पर हमारा क्वेश्चन क्या होता है, क्वेश्चन नंबर 27 यहाँ पर खत्म देखने को मिलता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ने देखे, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखे जो क्वेश्चन नंबर 27 में थे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर जो देखने को मिलता है वो शिवाजी के एक प्रकार से जीवन परिचय के बारे में देखने को मिल जाता है और उसकी सफलताओं के जो कार्ड देखने को मिल जाते हैं वह यहाँ पर हमने देखे और अच्छी प्रकार से हमने उन्हें डिस्कस भी किया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर देना, नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो फ्रेंड्स अगर किसी को भी इसका नोट्स चाहिए, ठीक है, अगर किसी को भी आपको नोट्स चाहिए इसका, तो नोट्स कहां से मिलेगा, नोट्स मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, मतलब लिंक मिल जाएगा। सही आपको साइट देखिए, साइट यहां पर चल रही है, तो साइट पे भी जाके हमारी W W W paper hacker dot in पर जाकर आप बिल्कुल सारे के सारे नोट्स वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी आपके सामने यहाँ पर चल रहे हैं, कोई भी नोट्स वहां पर आपको मिल जाएगा, सारा के सारे नोट्स आपको वहां पर मिल जाएंगे जो भी आपको पट्टी पर चलते हुए दिख रहे हैं। तो फ्रेंड लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।